हैं उसको सजेस्ट किया गया है। फाइनलाइज नहीं है लेकिन सजेस्ट किया गया है। आप लोग इस पर अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। जो हमारे पंच परमेश्वर हैं, इसमें सुषमा जी हैं, माधवी मैडम हैं, सुकेश जी हैं, राहुल जी हैं और कृष्णकांत जी और नीतू बालियान, ये दो नाम जो है इनमें इफ़ बट है। तो चूँकि नीतू बालियान जी को उनके वोट कम रहे हैं और उनकी एक्टिविटी भी सीज चल रही है, इसलिए हम लोग इस जगह पे कृष्णकांत जी को ले रहे हैं, क्योंकि हम लोगों ने इस चीज़ में सोचा था कि काफ़ी एक्टिविटी अच्छी रही है लोगों की, लेकिन आपकी परफॉर्मेंस अगर गिरती है तो डेफिनेटली उसका असर आपके ऊपर पड़ता है, आपके पोजीशन पे पड़ता है, आपका जो काम होता है। अगर आप अपने काम के प्रति लापरवाही करते हो तो प्रमोशन भी मिलता है, डिमोशन भी मिलता है, पनिशमेंट भी मिलता है, प्राइज़ भी मिलता है। तो कहीं ना कहीं सुषमा जी, माधवी जी, सुकेश जी, राहुल जी और कृष्णकांत जी को टीम फाइव या फिर जिसे हम पंच परमेश्वर कहते हैं उसमें ले रहे हैं। इस टीम को हेड करेंगी सुषमा मैम। आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। अभी ये फाइनलाइज नहीं है बट इसको हम लास्ट में फाइनलाइज कर देंगे इसको। दूसरी जो हमारी टीम होती है वो होती है, आपको इस टीम को देखना है, अपनी टीम के साथ आपको पूरा कोऑर्डिनेशन करना है ताकि हम भविष्य में एक नए बेहतर भविष्य की तरफ बढ़ सकें।
Thank you thank you so much sir.
दूसरी जो हमारी टीम है वो सप्तऋषि की टीम है और सप्तऋषि की जो टीम है इसमें हम ये उम्मीद करते हैं कि इसमें सात लोग जो होंगे उनमें वो सात लोग होंगे जो एक्टिव हों, कुछ नया करना चाहते हों, जिम्मेदारियों को बदला जा रहा है चीज़ें बेहतर करने के लिए। तो उसमें मनीष जी हैं, संजना जी हैं, रोशन जी हैं, भावना जी हैं, बेबी जी हैं, बबीता जी हैं। इस टीम को लीड करने के लिए हम लोगों ने चूज़ किया हुआ है नीतू बालियान को। अगर नीतू बालियान एक्टिव होती हैं, वो अपनी परफॉर्मेंस दिखाती हैं तो उनको सप्तऋषि के लिए चूज़ किया जाएगा। सप्तऋषि को वो लीड करें, गाइड करें, और अगर वो नहीं करती हैं तो उस कंडीशन में हम लोग भावना जी को मौका देंगे। भावना जी को हम उम्मीद करते हैं, भावना जी अभी यूथ हैं, नया है, ब्लड है इनका और कुछ बहुत अच्छा कर सकती हैं, तो इनके गाइडलाइन में चीज़ें रहेंगी। हम उम्मीद करते हैं कि भावना जी भी अच्छा काम करेंगी, नीतू जी भी अच्छा काम करेंगी। बाकी जो हमारा तीसरा लेयर होता है, जो हमारा थर्ड लेयर होता है, वो होता है टीम थर्टीन का। देखिए टीम थर्टीन जो होती है एक्चुअली हमारे पूरे मित्रम में बेस रखता है। बेस क्यों होता है? क्योंकि टीम थर्टीन का मतलब होता है बारह गार्जियन एंजल्स।
जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। बारह महीने के लिए बारह गार्जियंस एंजल्स होते हैं और इनका एक कैप्टन होता है जो इन गार्जियंस एंजल्स का भी कैप्टन होता है। तो ये हो जाता है टीम थर्टीन या चैम्बर थर्टीन हम इसे कहते हैं। इनका काम होता है कि अपने अपने जो चैम्बर्स के यानी अपने अपने महीने के जो लोग हैं उनके साथ में कॉलिंग करके उनके साथ उनके हालचाल को लेना, उनकी समस्याओं को सुनना, ताकि समस्या ना बनी रहे। भविष्य में समस्या आए बट उसको बातचीत करके किसी भी तरीके से समाधान कर दिया जाए। तो ये जो एक ज़िम्मेदारी है ये बड़ी कोई बात नहीं है। तो ये जो ज़िम्मेदारी है ये काफ़ी बड़ी ज़िम्मेदारी है और इस ज़िम्मेदारी को निभाने के लिए हम उम्मीद करते हैं कि आपके पास में थोड़ी सी एक्टिविटी होना आपका बहुत ज़रूरी है। और चूँकि हमने कहा आपसे कि नए लोगों को लेना है और नए लोगों के साथ ज़िम्मेदारी बढ़ानी है, तो इसमें क्या होता है कि जो टीम के जो हेड होते हैं उनका काम होता है कि टीम के हेड अपनी ज़िम्मेदारी को समझें और नीचे के लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करें, अपनी टीम के साथ कोऑर्डिनेट करें। मित्रम आपको टीम वर्क सिखाता है, ग्रुप में कैसे काम करें ये सिखाता है। जब तक आप ग्रुप में काम करना नहीं सीखोगे आप परिवार का मतलब नहीं समझ पाओगे। तो परिवार में माँ बाप भाई बहन सिर्फ यही नहीं होते हैं, बहुत कुछ होता है, लेकिन आपको उनको समांतर रूप से समझना होता है कि अगर कोई टीम में काम नहीं कर पा रहा है तो क्या कारण है। पहले तो उसके साथ बातचीत करिए और उसकी समस्या को समझने की कोशिश करिए। अगर वो डिवोटेड है, जैसे आपने कहा कि मैं क्रिकेट में खेल खेलना चाहता हूँ, आप कोई कह दे कि नहीं मेरा क्रिकेट खेलने का मैं मन ही नहीं है और आप कहिए कि नहीं यार हमको तो टीम बनाना है तो तुम चलो, तो वो जा कर के आपकी टीम को नुकसान पहुंचाता है। तो पहले पूछ लीजिए सामने वाले से कि वो क्रिकेट खेलना चाहता है कि नहीं खेलना चाहता। फिर देखा जाता है कि किसको ओपनिंग बैटमैन बनाना है, किसको भाई बॉलर बनाना है, ये डिसाइड किया जाता है। तो सुमेर सर काफ़ी दिनों से हम लोग के साथ जुड़ते आ रहे हैं, तो सुमेर सर एक गार्जियंस के तौर पे भी हम लोग के साथ हैं, तो हम लोग सुमेर सर को यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं। उनके सुपरविज़न में टीम थर्टीन काम करेगी। टीम थर्टीन में जो नाम है वो है प्रियंका, समीर जी, नीतू सिंह, श्रुति, गणेश जी, सभाजीत जी, ममता जी, राधिका जी, सुविधा मैडम, अंकुर जी, जितेंद्र जी और आयुषी जी। अब ये जो नाम रखे गए हैं इसमें से नाम बढ़ या घट भी सकते हैं, क्योंकि टीम थर्टीन हम ऐसे।